दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि यहाँ पर अगर आप जीएसटी नंबर ले लेते हैं तो फिर जीएसटी नंबर लेने के बाद आप उसे कैसे मेंटेन करेंगे, आखिर जीएसटी नंबर लेने के बाद क्या-क्या करना होता है। जी हाँ, कई लोग के मन में यह सवाल उठता है। यहाँ पर कई बिजनेसमैन तो जीएसटी नंबर ले लेते हैं, लेकिन लेने के बाद आखिर करना क्या है उन्हें पता ही नहीं होता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं इसी चीज़ को क्लियर करने वाला हूं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें। यहाँ पर कई बिजनेसमैन जो जीएसटी नंबर लेते हैं, जीएसटी नंबर लेने का उद्देश्य कई तरीकों से होता है। यहाँ पर अगर उनका टर्नओवर यहाँ पर एक्सीड होता है, यानी कि टर्नओवर जीएसटी के दायरे में आता है, तो फिर वे जीएसटी नंबर लेते हैं। या फिर कई बिजनेसमैन स्वेच्छा से जीएसटी नंबर लेते हैं। अब यहाँ पर स्वेच्छा से वे इसलिए जीएसटी नंबर लेते हैं कि उन्हें बैंक से लोन लेना होता है, या फिर वे किसी ऐसे पार्टी के साथ टाई अप होकर काम करते हैं जो पार्टी उनसे जीएसटी नंबर मांगता है। अगर उनके पास जीएसटी नंबर रहेगा तभी वे उनके साथ बिजनेस करेगा, तो भी इस वजह से लोग जीएसटी नंबर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप जीएसटी नंबर ले लेते हैं तो यहाँ पर जीएसटी नंबर लेने के बाद जब आपको सर्टिफिकेट मिल जाता है तो फिर आपको यहाँ पर अपने शॉप के बाहर या फिर ऑफिस के बाहर यहाँ पर एक साइन बोर्ड लगाना होता है, जिसमें कि आपका शॉप का नाम, जीएसटी नंबर, एड्रेस, सारा चीज़ मेंशन होना चाहिए। और आप इस चीज़ को हल्के में बिल्कुल भी नहीं लें। अगर आप यहाँ पर बोर्ड नहीं लगाएंगे, जीएसटी नंबर मेंशन नहीं रहेगा, बिजनेस का नाम मेंशन नहीं रहेगा, एड्रेस मेंशन नहीं रहेगा, और अगर जीएसटी के अधिकारी कभी यहाँ पर विजिट करेंगे और अगर आप पकड़े जाएंगे तो फिर केवल इस बात को लेकर आपके ऊपर वे पचास हज़ार रुपये तक का पेनाल्टी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, आप इस चीज़ को हल्के में बिल्कुल भी नहीं लें। उसके बाद आपको जो जीएसटी का सर्टिफिकेट मिलता है तो फिर आप यहाँ पर सर्टिफिकेट को शॉप में ज़रूर लगाएं। आप उसे लेमिनेशन करके लगवा सकते हैं या फिर आप फाइल में लगा कर रखें। तो यहाँ पर आपके शॉप में सर्टिफिकेट भी अवेलेबल होना चाहिए। कभी भी जीएसटी के अधिकारी विजिट करते हैं तो आप उन्हें यहाँ पर जीएसटी का सर्टिफिकेट दिखा सकें। उसके बाद कई लोग सोचते हैं कि जीएसटी नंबर ले लिए, अगर बिजनेस नहीं चल रहा है तो फिर यहाँ पर रिटर्न भरने का कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं है। जब आप जीएसटी में रजिस्टर हो जाते हैं, आपका बिजनेस चले या फिर ना चले, आपका यहाँ पर सेल जीरो हो, परचेज जीरो हो, तो भी नील रिटर्न फाइल करके आपको दिखाना होता है कि यहाँ पर बिजनेस नहीं चल रहा है। और आप यहाँ सोच कर बैठे रहेंगे कि बिजनेस नहीं चल रहा है तो रिटर्न नहीं भरना है, तो फिर एक ऐसा समय आएगा कि यहाँ पर आपके ऊपर पेनाल्टी लगता जाएगा। तो यहाँ पर आपका बिजनेस चले या फिर ना चले, आपको रिटर्न फाइल करना होता है। और अगर बिजनेस चलता है तो पूरा सेल परचेज का रिकॉर्ड आप रखें, पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन रखें। कल को अगर कुछ भी गड़बड़ी होता है तो फिर यहाँ पर आप अपने आप को जस्टिफाई कर सकें, तो फिर इसके लिए आपको पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन करना होगा। और आप जो भी टैक्स कस्टमर से लेते हैं आप यहाँ पर ईमानदारी से उस टैक्स को जमा करवा दें। जो भी आपका प्रोफेशनल होंगे, जो भी आपके सीए यानी चार्टेड अकाउंटेंट होंगे, या फिर जो भी आपके जीएसटी के एडवोकेट होंगे, आप उनके माध्यम से टैक्स को गवर्नमेंट के पास जमा करवा दें। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको ओवरऑल समझ आ गया होगा कि जीएसटी नंबर लेने के बाद क्या-क्या करना होता है। फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल है, आप कुछ और जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई सवाल है, आप सीधे हमसे चैट करना चाहते हैं, तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूजर नेम है pritesh1584, आप वहाँ फॉलो करें, मैसेज करें। और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। दोस्तों, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।